हाई फ्रेंड्स इस राहमत वेलकम टो आवर चानल आप देख रहे हैं सेल्फ एम्प्लाइमेंट टेवी इस वीडियो में आपको हेवी प्राफुटिबल एंट लो इंवेश्मेंट बिजिनेस एड़ा के बारे में बताऊंगा ऐसा बिजनेस जिसे स्टार्ट करने के लिए सिर्फ 50,000 या उससे भी कम इंवेश्मेंट की जरूरत पड़ेगी ऐसा बिजनेस एड़ा के बारे में को नहीं जाना चाहते इसलिए इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमली में भी शेर कीजिए चलिए अब आगे चलते हैं अक्सर हम मोमोस टाल बिजनेस को डेली बेंगलूर जैसे सिटीस में देखे होंगे आपको जो स्क्रीन पर दिखाये जा रहा है वही मोमोस है बहुत से लोग इन मोमोस को इवनिंग स्नैक्स में खाना पसंद करते हैं इस बिजनेस में आपको प्रोड़क्शन कर्ष्ट कम और सेलिंग कर्ष्ट ज्यादा होता है इसके कारण डेली बेंगलूर जैसे बड़े बड़े सिटीस में मोमोस बिजनेस करने वाले मर्चेंट हर महीना लाग और रुपीज कमा रहे हैं अब हम इस मोमोस बिजनेस स्टार्ट करने के लिए कितना इंवेश्मेंट की जरूरत पड़ेगी इसके बारे में मालूम करेंगे आपको इस बिजनेस स्टार्ट करने के लिए कम इंवेश्मेंट की जरूरत पड़ेगी अगर आप इस Business को Cape Type में start करना चाहते हो तो 250,000 से लेके 1,000,000 रुपीस के investment की ज़रूरत पड़ेगी अगर आप इस Business को एक काट की तरह start करना चाहते हैं तो सिर्फ 30,000 रुपीस से इस Business को start कर सकते हैं अब इस बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए यूज होने वाले मिशनरिस और रा मेटेरिल के बारे में मालूमत करेंगे इस बिजनेस के रिए होने वाला रा मेटेरियल आके आपको एक स्टोव, मोमोस बॉयलर, मोमोस निकालने के लिए स्पून्स और फ्लेट्स की जरूरत पड़ेगी और इसी तरह ग्रासरी आइटेम्स आके आपको क्याबेजी, क्याली फ्लेवर, क्यारेट्स, मैदा और कुकिंग एल जैसे चीजों की जरूरत पड़ेगी अब हम इस मोमोस बनाने के प्रोसेस के बारे में मालूम करेंगे सबसे पहले हम मैदे के अंदर साल्ट और वाटर को दालके अच्छे सी मिक्स कर लेना पड़ेगा और वेजिटेबल्स को छोटी-छोटे पीचस में कट कर लेके बाजोग रख लेना चाहिए और इसी तरह स्टोव आन करके स्टोव पे पैन रखके उसमें आईल दालके छोटे-छोटे कटकी के वेजिटेबल्स को रोस्ट करना पड़ेगा उसके बाद महिदे के चोटे-चोटे रौंड्स को बनाकर रोटी के शकल में बनाकर रोश किये हुए विजटेबल्स को उसकंदर स्टब जैसे रख लेना चाहिए बिर लाश में इन मोमोस को बॉयलर में रखके 10 मिनिट्स के लिए बॉयल कर लेना चाहिए और इसके बाद मोमोस रेडी हो जाएंगे दोस्तों इन मोमोस को स्पैसी चट्टी के साथ लेंगे तो और भी ज्यादा मजा आएगा और इसी तरह इस बिजनेस में होने वाले प्रॉफिट मार्जिन के बारे में मालुम करेंगे देखे दोस्तों मार्केट में एक प्लेट मोमोस का कास्ट आके आपको 50 रुपीज तक है और एक प्लेट मोमोस त्यार करने के लिए आपको 25 रुपीज का खर्चा होगा तो आपका profit आके 50% याने 25 रुपिस होगा अगर आप एक दिन में 100 प्लेट सेल करने का अगर प्लान कर लेंगे तो वन डे में 2500 रुपिस और वन मन्त में 75,000 रुपिस प्राफिट कमा सकते हैं देखिए दोस्तों आप इस बिजनेस को KF टैप, Momos का टैप एड स्टार्ड टैप में आपके पसंद आये जैसा स्टार्ट कर सकते हैं और इसी तरह इस business की marketing काके आपको items की quantity, taste, price और neatness पर depend होता है और आप starting में इन momos को खोड़ा कम रेज में sale कर सके तो और भी आपको customer attract होईंगे और इस business के लिए होने वाले permissions के बारे में मालूम करेंगे इस business को start करने के लिए आपको food controller से FTSS यही certificate लेना पड़ेगा आपको यह business idea के बारे में सुनके कैसा लगा हमें comment box में जाके जरूर बताए और भी informative वीडियो के लिए हमारे चानल को like करें अपने family and friends में share कीजिए और bell icon पे click करके all notification बटन को आन करना मत भूलिए एक और new business idea के साथ बिर आपसे मुलाकत होगी जब तक के लिए bye दोस्तो thank you keep watching our videos